तो दोस्तों चीले तो आपने बहुत खाए होंगे आटे का, बेसन का, सूजी का, मगर आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ मक्की के आटे का चीला, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और सर्धियों की मौसमें न, विंटर इस्पेशल, ये मक्की के चीले को आप ट्राइ के में, आप ये जो चीला है न मक्की का आटे का, ट्राइ कीज़ेगा, बहुत ही बड़िया बनता है, तो यहां देखिए मैंने एक ले लिया है बाउल और इसमें डाल रही हूँ एक कप मक्की का आटा, तो आप कोई भी कटोरी, कोई भी कप यहां पर मेजर के ले सकते हैं, औ इसमें में डाल दी है आधर चमच धनिया पाउडर, और बड़ी असा कलर निखर करके आए हमारे चीले का, तो इसमें डाल है आधर चमच मेंने हल्दी पाउडर, और अपने स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक डाल सकते हैं, मैं यहां पोना चमच के लगबग नमक का दोस्तों, और इसमें डालेंगे हम अजवाइन, बहुत बड़िया कॉंबिनेशन जाता है मक्य के आटे के साथ अजवाईन का, तो थोड़ा सा हाथ से क्रेश करके डाल दीजिये, और इसमें अब डालेंगे हम हरी मिर्चे, तो दो हरी मिर्चे है मतलब ठोड़ी सी लाल और mix करने के बाद इसमें हम डालेंगे पानी और अच्छे से मिलाते हुए पहले थोड़ा ही पानी डालेंगे क्योंकि ज्यादर डाल देंगे तो फीट घोलने में आपको परिशानी होगी तो थोड़ा थोड़ा पानी करके डालेंगे तो गाठी भी नहीं बनेंगी और हमारे जो बैटर है वो बढ़िया से हम उसे घोल लेंगे स्मूथ सा बैटर हमारा बन करके तैयार होगा तो यहाँ पर घोल को त्यार कर निकले मैंने दोस्तों गरम पानी का यूज करा है बहुत जादा गरम भी नहीं है गुन-गुन इसे थोड़ा सा गरम तो बस देखिए यहाँ पर हमने बैटर को अच्छे से तियार कर लिया अभी बहुत थिक लग रहा है तो थोड़ा पानी इसमें मैं और डालूँगी तो आप देख रहे हैं कि मैंने इसमें पानी डाल करके इसको पतला कर लिया है अभी यह काफी पतला आपको नजर आ रहा होगा मगर जब हम इसे रैस्ट के लिए रखेंगे न 10 से 15 मिनट के लिए आप इसे जरूर रखें रैस्ट के लिए इससे होगा क्या कि जो हमारा आटा है अच्छे से फूल जाएगा गाड़ा हो जाएगा तो 15 मिनट के लिए मैं इसको कवर करके रख दूँगी और आफ्टर 15 मिनट आप देखेंगे कि जो हमारा बैटर है पहले के कंपरिजन में कितना गाड़ा हो गया है जो आटा हमारे थाना अच्छे से फूल गया है तो बस इसमें अब हम डालेंगे हरा धनिया एक दम ताजा ताजा देशी हारा धनिया खुश्बू भी बहुत बढ़िया और बहुत ज़्यादा हैल्दी बन जाएगा हमारा चीला तो सारी चीजों को चली बढ़िया से हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से सारी चीज़े आपस में कंबाइन हो गई है हम देख रहे हैं बैटर के इस तरीके का नम बहुत ज़्यादा गाड़ा और नम बहुत ज़्यादा पतला ऐसा है कि जब हम इसे फिल है तो यह असानी से फैल जाएगा दोस्तों तो चलते हैं गैस की तरफ और यहां गैस पर मैंने एक तावा रख दिया है और नॉंस्टिक तवी का यूज करी हूँ थोड़ा सा हम इसमें घी डाल देंगे तवी को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और अब लेंगे एक कट्ची बैटर हमारा मक्के के आटिक बस इस्प्रेड कर दीजिए और इसको सही बताओ ना दोस्तों तो बहुत ज़्यादा मत फैलाईएगा और बस थोड़ा छोटा ही बनाए पूरा ऐसनी की तवा आप बहर दें तो पलटना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा जब ये एक तरफ से उपर से इसकी सर्फेस ना सूख जाए तभी आपको इसको पलटना है तब तक इसके कॉर्णर्स में हम डाल देंगे थोड़ा सा घी आप चाहें तो यहाँ पर तेल कर यूज़ कर सकते हैं जब उपर से इसकी सर्फेस ना एक दम ड्राइ सा हो जाए देंगे इस तरीके से नहीं लग रहा ना हाटों में तो बस तभी आपको इसे टर्न करना है आपने देखा होगा कि जब हम मक्का की रोटी बनाते हैं तो इसलिए आपको बातारियों बहुत ज़्यादा बड़ा मत बनाएगा वरना आप इसे टर्न कर पाएंगे और ये टूड जाएगा तो बस यहां से देखिए कितना बड़े सा हमारा जो चीला है सिक गया है तो इसको हम अब पलट लेंगे तो देखिए पीछे से भी कितना बढ़िया हमारा चीला बन करके ready हो गया है, सिक गया है और ये बहुत ज़्यादा बढ़िया बने थे बहुत ज़्यादा delicious बने थे एकदम करारे बढ़िया बने थे तो इसी तरीके से ही बस एक बार हमने ना यहां पर तभी को grease कर रहता दो बारा नहीं करेंगे और एक कर्ची बैटर डाल देंगे फैला देंगे, तो बस इसी तरीके से हम अपने सारे चीलों को बनाएंगे और इसमें अब साइडों में थोड़ा सा हम घी डाल देंगे और ऐसे ही इसको नीचे से अच्छे से सीखने देंगे, और जब उपर की सर्फेस जैसे मैं आपको पहले बताया था जब उपर की सर्फेस एकदम इसकी ड्राइ हो जाए ना सूख जाए, दोस्तो तब ही आपको इसको पलटना है, गिले-गिले में आप बिल्कुल भी मत पलटेगा, वरना चीला तूट जाएगा, तो देखिए जब उपर सी सर्फेस एकदम ड्राइ हो जाता ना, तो ये अच्छे से आप इसे टर्न कर सकते हैं, और कलर आप देखिए कितना ज़्यादा बढ़ी आया है दोस्तों, मस्त आया है एकदम और ट्राइ कीजिएगा इस सर्दी में आप ये मका के आटे के चीले, बहुत ज़्यादा सब को पसंद आने वाले हैं, मैंने बनाए थे तो घर में सब को बहुत पसंद आए, चलिए फटाफट से सर्फ कर लेते हैं तो यहाँ पर मका के चीले जो मैंने बनाए हैं, इसको मैं सर्फ कर रही हूँ से तो मतलब रुका ही नहीं जा रहा है इतना बड़िया इसका ultimate taste था गजब का था दोस्तों गजब का बहुत बड़िया बंदे ट्राइ किज़ेगा feedback दीजी का वीडियो अच्छा लगे तो like, comment, share और चैनल पर पहली बार अगर विजिट करें तो चैनल को भी फटा फट से subscribe कर लीजगा बहुत बहुत जानवाद दोस्तों आपको मेरी वीडियो को देखने के लिए thank you so much